फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आज हम बनाएंगे Market style pav bhaji, वो भी बिना ताम झाम के मिनटों में अपने COOKER में। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने लिया इसके लिए चार कली लहसुन, एक टुकड़ा अदरक, एक छोटा प्याज, एक मीडियम साइज़ टमाटर, दो कच्ची हरी मिर्च और थोड़ा धनिया पत्ती। अब हम COOKER में दो चम्मच रिफाइंड ऑयल और दो चम्मच देसी घी ले लेंगे। आप चाहें तो इसे बटर में भी बना सकते हैं या फिर पूरा का पूरा रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं। अब मैंने डाला है इसमें एक तेज पत्ता, फिर डालेंगे थोड़ी कस्तूरी मेथी, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब मैंने लहसुन, प्याज, अदरक, कच्ची हरी मिर्च सबको बारीक काट लिया है। इसको हम डाल के पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पे भूंजेंगे, गोल्डन ब्राउन होने तक। साथ में डाल देंगे आधा चम्मच नमक। अब ये भून चुका है। अब डालेंगे मसाला। मसाला में एक चम्मच देगी मिर्च, आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच खटाई और आधा चम्मच गरम मसाला और फिर दो चम्मच डाला है हमने Pav Bhaji मसाला। अब सब मसाले को अच्छे से मिला के हम डालेंगे इसमें टमाटर। टमाटर को भी हमने बारीक काट लिया था। अब हम इसे भूंजेंगे जब तक ये तेल ना छोड़ दे। उसके बाद डालेंगे सब्जियां। सब्जी में मैंने लिया है थोड़ा शिमला मिर्च, थोड़ा मटर, मटर ये Market का फ्रोज़न मटर है, थोड़ा गाजर और थोड़ा पत्ता गोभी। आपके घर में जो भी सब्जियां हैं आप वो ले लें। अब हम इसे मिला लेंगे अच्छी तरीके से मसाले के साथ। अब हम डालेंगे इसमें पानी। पानी में मैंने इस कटोरी से डेढ़ कटोरी पानी डाली है। अब लेंगे हम एक आलू, इसे मैंने छील लिया है। इसे मैं अच्छे से काट लूँगी ताकि ये जल्दी पक जाए और इसी में डाल दूँगी। एक्चुअली क्या होता है ना, भाजी में मेज़ किया हुआ आलू का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। अब इसे हम ढक्कन लगा देंगे और 10 मिनट तक, पहले हम दो विसिल लगाएंगे हाई फ्लेम में, फिर 10 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। देखिए 13 मिनट करीब हो चुके हैं, हमारी भाजी पक चुकी है। अब हम फॉर्क की मदद से आलू को मैश कर लेंगे, फिर हम मेशर की मदद से या फिर एक स्पैचुला से लेके भाजी को भी मैश कर लेंगे, क्योंकि एक्चुअली इसमें सब्जियां हैं ना बिल्कुल खड़ी खड़ी सी थी, मैश करने से बहुत ही अच्छा टेक्सचर आ जाएगा। अब डालेंगे इसमें घी, बटर, आपको जो डालना हो, और थोड़ी धनिया पत्ती, उसे भी मिला लेंगे। हमारी भाजी अब देखिए बन के बहुत अच्छे से तैयार है, इसका बहुत ही अच्छा कलर आया है। अब हम एक तवे पे घी बटर जो लगाना हो वो लगा लेंगे और पाव सेक लेंगे। अब हम पाव के दूसरे साइड भी घी लगा लेंगे, इसे हम पलट देंगे। देखिए पाव भी हमारा अब सिक चुका है। अब हम इसमें लगाएंगे Pav Bhaji मसाला। इससे बहुत ही अच्छा, Market में ऐसे ही है ना, पाव में Pav Bhaji मसाला लगा के मिलता है, बहुत ही अच्छा लगता है। लीजिए अब हम Pav Bhaji को एक बाउल में ट्रांसफ़र करते हैं और इसे खाने के लिए सर्व करते हैं। तो लीजिए हमारी Pav Bhaji तैयार है। अब इसका खाने का मज़ा।